हेलो स्टूडेंट्स, आज हम रिसर्च में आपके लिए नया टॉपिक लाए हैं characteristics of a good hypothesis यानी कि एक अच्छी परिकल्पना की विशेषताएँ या गुण उसमें क्या हो सकते हैं। तो एक अच्छी परिकल्पना की विशेषताएँ कुछ इस प्रकार हैं जो हम नीचे देखते हैं। देखो विशेषताएँ। नंबर फ़र्स्ट, संप्रत्यात्मक स्पष्टता, यानी कि कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी, यानी कि जो भी परिकल्पना के माध्यम से हम बताना चाहते हैं उसका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो। नंबर दो है सरलता, यानी कि सरल हो, ज़्यादा उसकी लैंग्वेज ज़्यादा हार्ड ना हो, उसकी लैंग्वेज सरल हो जिससे कि सामने वाले को समझ में आए। परीक्षण करना यानी कि उसका परीक्षण संभव हो, ऐसा नहीं कि हमने परिकल्पना बना दी उसका परीक्षण संभव ही नहीं है। नंबर नेक्स्ट, विशिष्टता, यानी कि वो स्पेसिफिक हो। पर्याप्तता, पर्याप्त हो। तार्किक व्यापकता, यानी कि हमारी परिकल्पनाएँ लॉजिकल हो, ऐसा नहीं है कि हमने कुछ भी बना दिया। नेक्स्ट, व्यावहारिकता एवं मितव्ययता। व्यावहारिकता यानी कि व्यवहार में हो और मितव्ययता यानी कि हमारे बजट में भी हो, उसको पूरा करना। फिर इसकी कुछ विशेषताएँ और हैं जो हम देखते हैं। परिकल्पना की भाषा सरल हो, जटिल ना हो, जैसा कि हमने पहले ही बताया। नेक्स्ट, समय को बचाने वाली हो, यानी कि ऐसा नहीं है कि एक एक ही हम परिकल्पना को बना नहीं पा रहे हैं, उसको अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं, समय को बचाने वाली हो। नेक्स्ट है, कम खर्च पर पूर्ण हो जाए, ऐसा नहीं कि एक ही परिकल्पना पे बहुत खर्चा हो रहा है। उनकी व्यवहारिकता हो, यानी कि व्यवहारिक हो, तथ्यों तथा सिद्धांतों को स्पष्ट करने वाली हो। सबसे प्रमुख बात, उनका परीक्षण अच्छी प्रकार से संभव हो। नेक्स्ट, शोध पर आधारित ही परिकल्पना हो, ऐसा नहीं है कि हमने रिसर्च का टॉपिक तो कुछ और लिया है, परिकल्पना कुछ और ही बना दी, तो हमारी परिकल्पना हमारे शोध पे आधारित हो, यानी कि जो टॉपिक लिया है उसी से रिलेटेड हो। नेक्स्ट है, दिशा भटकाने वाली परिकल्पना ना हो। सेम वही बात है, मतलब तरीका बदल गया थोड़ा कहने का कि हम जिस टॉपिक पर शोध कर रहे हैं उसी टॉपिक से रिलेटेड परिकल्पना हो। नेक्स्ट है, हमने जो भी वेरिएबल लिया है उनके संबंध को दर्शाने, स्पष्ट करने वाली हो, यानी कि हमने किसी परिकल्पना में ए और बी दोनों वेरिएबल लिए हैं तो या तो उनके रिलेशन संबंध को बताए, उनकी तुलना को बताए, यानी कि उनमें दोनों में क्या संबंध है उसको बताए हमारी परिकल्पना। Thank you.